Good morning students, how are you? Today we have math class. बच्चों, हम अभी तक अपना measurement वाला चैप्टर चल रहा है, तो आज हम करेंगे 114 पे मेजरिंग कैपेसिटी में मापने की क्षमता। जैसे हम गिलास में पानी लेते हैं, जग में पानी लेते हैं ना, तो उसकी हम क्या करते हैं, उस, उसको हम मापते हैं अभी कितना, इसमें कितना। अपने से कोई पानी माँगता है तो कहते हैं ना आधा गिलास पानी देना, मतलब या फिर कोई मतलब पूरा पानी पीते हैं उसको कहते हैं ना भर के लाना। तो हम आज उसके बारे में आपको बताएँगे। अब देखो ये जग है, तो इसमें क्या करना है, टिक करना है कि किसमें है सबसे ज़्यादा पानी, तो आपने इस पर टिक कर दिया, ठीक है। तो मिल्क कितना है बॉटल में, तो इसमें हाफ कप, कप में हाफ मिल्क है और बॉटल में फुल मिल्क है। ओके, तो ये आगे देखिए, we can use cups, jug, buckets, bottles and so on to measure the quantity of liquid. हम तर, तरल पदार्थों को कम करने के लिए बोतल, जग, कप और बाल्टी का उपयोग कर सकते हैं। This is the way way we measure the capacity of the small vessels. मतलब कि यही रास्ता एक मतलब रास्ता है, मतलब तरीका है जिसमें हम छोटे बर्तन की क्षमता को मापते हैं। ओके बच्चों, समझ आ रहा है ना कि हम पानी को मापने के लिए, दूध को मापने के लिए किस किस का प्रयोग कर सकते हैं। कप का दूध के लिए कप का, जग का और पानी के लिए बकेट्स का प्रयोग कर सकते हैं। Name two liquids you drink. Liquid कौन से होते हैं? Water and juice. अब देखो, अब एक ड्रम में कितनी बाल्टी पानी आ सकता है? A drum can hold four buckets of water. चार बाल्टी पानी एक drum can hold one buckets of water. अब एक कैन में एक, एक बाल्टी पानी ले सकता है। So the capacity of a drum is more than that of a can. जो ड्रम की कैपेसिटी कितनी होती है, कैन से ज़्यादा किसमें होती है कैपेसिटी, क्षमता पानी डा-, पानी की ड्रम में। ओके बच्चों, I hope आपको ये लेसन समझ आ रहा होगा, चैप्टर। आगे देखिए, water takes the shape of the container is it is put in. Each of the container shows below contain one glass of water. एक ये देखो, अब इसमें बताया हुआ है ना कि जि-, जैसे अब जिस आकार का हम बर्तन लेते हैं ना, पानी, पा-, अगर उसमें पानी डालते हैं तो उसी आकार का पानी भी अपना आकार ले लेता है। देखो अब इसमें कैसे है, और अंडाकार है, इसमें अलग-अलग तरीके से बनाए हुए हैं ना कंटेनर। ये देखो, हम जैसे जैसे में पानी डालेंगे ना, वो, वो पानी भी अपना उसी तरह आकार ले लेगा। अब देखो, this kettle can hold four glasses of water. एक, एक जो कैटल होती है ना चाय वाली, उसमें क्या इतने चार गिलास ये पानी ले सकती है। और this jug can hold six glasses of water. जो एक जग होता है वो छः ग्लासेस पानी ले सकता है। The kettle has less more capacity than the jug. Kettle है जो वो जग से कम पानी ले सकता है। अब देखो this jug can hold five cups of milk जग में पाँच कप दूध आ सकता है। This bottle can hold four cups milk और एक बोतल में चार कप मिल्क आ सकता है। The bottle has less more capacity than the jug जो बोतल है, वो जग से उसमें क्या कितनी क्षमता होती है हर चीज़ डालने की, लिक्विड डालने की तो क्या होता है, कम होती है तो इसमें क्या आएगा, लेस आएगा। आई होप आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा। Thank you have a nice day.